नमस्कार, target with Alok online institute से मैं संदीप तिवारी आप सभी का आपके अपने चैनल target with Alok पर मैं स्वागत अभिनंदन करता हूं। चैनल के थ्रू तमाम अनाउंसमेंट के बाद मैं भी अपनी मैथ्स की क्लास के साथ आपको कुछ सूचनाएं देने के लिए आया हूं। मैथ्स की क्लास टॉपिक पे भी आप लोग फोकस करेंगे, साथ साथ कुछ सूचनाओं को भी जो आपको कल रवि सर ने भी दिया, और हम लोग लगातार हर विषय विशेषज्ञ अपने अपने सब्जेक्ट्स के माध्यम से और अपने अपने प्रेजेंटेशंस के थ्रू आपके सामने शेयर कर रहे हैं। यूपीएसआई और BIHAR SI की तरह के कंबाइंड बैच को संस्थान के द्वारा स्टार्ट किया गया है। यूपीएसआई में एडमिशन प्रोसीजर आपका जो है चल रहा है, साथ साथ BIHAR SI का भी अनाउंसमेंट कल रवि सर ने दिया। BIHAR SI से संबंधित जो भी जानकारियां हो सकती हैं, जैसे आ, उसके पाठ्यक्रम से संबंधित, उसके शारीरिक दक्षता परीक्षा से संबंधित, उसमें जो भी एग्जाम का प्रोसीजर मॉड्यूल हो सकता है, वो सबको रवि सर ने कल बेहतर तरीके से आपके सामने प्रेजेंट किया। हम लोग भी उन्हीं सारी बातों को आपके साथ शेयर करना चाहते हैं, साझा करना चाहते हैं। बिहार जैसे कि उत्तर प्रदेश से सटा भाग होता है, आप सबको जो है जो एसआई की परीक्षा अगर आपके लिए आयोजित की गई है तो हम लोग यही प्रयास करते हैं कि कहीं भी हो जाए, यूपी में हो जाए या बिहार में हो जाए, थोड़ा सा मॉड्यूल में फर्क है, इसलिए परीक्षा का जो प्रोसीजर होता है उसको हम लोग जो है अलग अलग पॉइंट से लेकर चलते हैं। जैसे उसमें बिहार स्पेशल को देखना होता है, यहाँ पर UP स्पेशल को देखना होता है। रही बात हम लोग के सब्जेक्ट्स की, जैसे मैथ्स की बात है तो मैथ्स आप देखते हैं कि यूपी में हम डायरेक्ट पढ़ते हैं, एक ही परीक्षा को फेस करना है। बिहार में आपको मुख्य परीक्षा और जो है प्रारंभिक परीक्षा, दो परीक्षाएं देनी होती है। मुख्य परीक्षा में मैथ्स का लेवल है, और मैथ्स का लेवल अगर हम लोगों ने जब फोकस किया और हम लोग इस चीज़ को एक्सपीरियंस किए तो पता चला कि पिछले कुछ सालों के पेपर को उठा के देखा तो दोनों का मॉड्यूल लगभग और लगभग एक ही है, मतलब ऑलमोस्ट सब एक ही चीज़ है, तो इसलिए कुछ डिफ्रेंशिएट नहीं कर रहा है। तो हमारे यहाँ तमाम सारे अभ्यर्थियों के आपके थ्रू जो कांटेक्ट किए गए कि सर जो है इस परीक्षा इस परीक्षा को भी फेस करने के लिए हमको कुछ प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करिए, तो हम लोगों ने एक ओपन प्लेटफॉर्म यहाँ पर क्रिएट किया आपके लिए कि आप जो है अगर हमारे संस्थान के साथ किसी भी वे में जुड़ना चाहते हैं, अपनी एडमिशन प्रोसीजर के बारे में बात करना चाहते हैं, जिससे कि आकर के एक पूरे पाठ्यक्रम को पढ़ सकें और पूरे कोर्स की प्रॉपर तैयारी कर सके, पीडीएफ के थ्रू, लेक्चर के थ्रू, टेस्ट सीरीज के थ्रू और जो भी एक सिस्टम होता है उसके थ्रू, तो इसके लिए आप हमारे चैनल के दिए गए डिस्क्रिप्शन मैसेज में या जो हमारे यहाँ चैनल्स पे देखिए आप अभी एक लिंक चल रही होगी, एक पट्टी चल रही होगी, इस पे तमाम सारे नंबर्स आपके सामने डिस्प्ले किए जा रहे होंगे। आप उन नंबर्स पे बात करके हम पर भरोसा दिखा सकते हैं। हमारा चैनल, हम सभी, रवि सर, alok सर, आपकी परीक्षा की तैयारी के लिए, आपके बेहतरी के लिए सब तटस्थ हैं और बिना किसी आ, लाट लपेट के, बिना किसी जो है कंफ्यूजन्स के हम लोग पूरी तरह से आपकी प्रिपरेशन के लिए आपके साथ लगे रहेंगे, हम लोग का प्रॉमिस है। चलिए आइए हम लोग शुरुआत करते हैं BIHAR SI और यूपीएसआई से संबंधित मैथ्स का एक बहुत ही महत्वपूर्ण भाग लेकर के। लगातार किसी भी वनडे परीक्षा में आप लोग ऐसे भाग को, ऐसे प्रश्नों को देखा करते हैं। वो प्रश्न हमने जो अलजेब्रा से संबंधित उठाए हैं। अलजेब्रा में एक टॉपिक होता है, आप लोगों ने सुना होगा, करड़ी का।
करड़ी आप समझ सकते होंगे करड़ी का इंपॉर्टेंस क्या है, और करड़ी जिसको हम लोग रूट कहते हैं जनरली, और इस रूट को अगर हम लोग पढ़ें तो कई लेवल पर रूट को पढ़ाया जाता है। अलग अलग परीक्षा को लेकर के अलग अलग तरह से रूट के बेसिक को पहले बताया जाता है, उसके बाद रूट से संबंधित जो भी बड़े प्रश्न बनते हैं, जो भी स्तरीय प्रश्न बनते हैं, उनको सॉल्व कराए जाते हैं। कभी कभी किसी परीक्षा में आप देखते हैं रूट का यूज इन्फिनाइट टाइम्स तक आपको दिया जाता है और आप उस तरह के प्रश्नों को सॉल्व करने में बड़ी कठिनाई फील करते हैं। तो आज के इस क्लास के माध्यम से हम चार पांच टाइप्स लेकर के आपको उन हर प्रकार के प्रश्नों को सॉल्व कराने की कोशिश करेंगे और आपके एग्जाम्स में जो बड़े प्रभावी होंगे, अगर आप ऐसे प्रश्न को एग्जाम में देखते हैं तो मेरी ये बात मान लीजिए कि एग्जाम में आपसे एक से दो प्रश्न आपके इस क्लास के माध्यम से, एक प्रश्न मिनिमम तो आपका स्तरीय प्रश्न आपका कवर होगा जो आपकी इस वीडियो के साथ आप कंप्लीट कर पाएंगे। तो चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं। जैसे कभी आप लोग रूट का, करड़ी का जो सिंबल देखते हैं जनरली कुछ इस प्रकार से होता है। आप इसका मतलब समझ जाते हैं कि अगर किसी के ऊपर किसी नंबर के साथ करड़ी लगी हुई है तो उस करड़ी का मतलब होता है कि उस नंबर के ऊपर उसकी हाफ पावर। जैसे अब रूट का मतलब अगर यहाँ पर हम जानते हैं जनरली By डिफॉल्ट टू होता है, मतलब अगर नहीं मेंशन्ड है तो By डिफॉल्ट टू है, तो इसका मतलब एन की पावर एक बटा दो है। कहने का मतलब अगर हम लोग चार को करड़ी में लिखते हैं तो चार की पावर एक बटा दो है और उसका अर्थ यहाँ पर प्लस और माइनस टू होता है, मतलब दो भी लिखा जाता है और माइनस टू भी लिखा। ये सब छोटी छोटी बातें हैं जिसमें हम छोटे छोटे नंबर्स को लेकर के चीज़ों को सॉल्व करते थे, चीज़ों को अप्लाई करते थे। लेकिन आज की स्थिति बदल गई है। अब हम लोग जो प्रश्न कंपटीशन में फेल करते फेस करते हैं उनको हम लोग किस प्रकार से फेस करते हैं, इसके कुछ अलग अलग कैटेगरी है। सबसे पहले टाइप की कैटेगरी हम लोग यहाँ पर फेस करेंगे और इसमें <clears throat> आपको प्रश्नों का एक लेबल हम आपके सामने प्रेजेंट करेंगे जिससे आप चीज़ों को समझ पाएँ। एक प्रकार का प्रश्न आता है, जैसे मान लीजिए एक हमको बड़ा सा रूट दिखा, यहाँ पे टू लिखा, प्लस फिर से प्लस लगाया, फिर टू लिखा, फिर प्लस लगाया, फिर टू लिखा, फिर प्लस लगाया, फिर टू लिखा, इस प्रकार से बढ़ता चला गया। अभी जब बढ़ता चला गया और भी कहाँ तक, इन्फिनाइट तक, रूट का यूज करता चला गया और भी कहाँ तक, इन्फिनाइट तक। जब ये प्रश्न हमने देखा और हमसे पूछा गया कि इस प्रश्न का आंसर क्या होगा, तो एक थोड़ा सा कंफ्यूजन दिमाग में आया। अच्छा, जब हम लोग एकेडमिक पढ़ते थे तो इस प्रश्न को अगर मुझे दे दिया जाता सॉल्व करने को तो हम कर लेते, लेकिन करने का जो तरीका होता कुछ इस प्रकार से होता। हम लोग इस पूरी वैल्यू को, जैसे सोल्यूशन में आते अगर हम लोग, तो हम कहते हैं इस पूरी वैल्यू को हम यक्स मान लें, तो यक्स का मान यहाँ पर हमारे सामने कितना हो जाता है, पूरी वैल्यू हो जाती, मतलब जो हमको वहां पर ऊपर लिखा गया है, मतलब क्या क्या लिखा गया है, टू लिखा है, प्लस यहाँ पर हमारे सामने फिर से रूट के अंदर टू है, फिर यहाँ पर रूट के अंदर टू है, फिर यहाँ पर रूट के अंदर टू है, और यह पूरा पद इन्फिनाइट तक बढ़ा गया है, बढ़ाया गया है। आप अगर इसको यक्स मान लेते और दोनों पक्षों का वर्ग कर देते तो वर्ग करने का मतलब ये वैल्यू बाहर निकल आती टू, और अगर जैसे ही आप सबको अच्छी तरह से पता है, अगर किसी भी नंबर जो भी रूट में है उसका अगर वर्ग किया जाए तो सिंपली एक वैल्यू बाहर निकल आएगी, मतलब एक्स हो जाएगी। जैसे अगर रूट टू का स्क्वायर किया जाए तो केवल टू होगा। अब यहाँ पर अगर देखें तो हम पूरे के ऊपर एक रूट लगा रहे हैं तो जिससे एक वैल्यू हम बाहर निकाल सकते हैं, लेकिन जैसे ही बाहर निकाल देंगे अंदर फिर से आपके पास वही सारा पद इन्फिनाइट तक बचा रहेगा। इसका मतलब ये है कि आप ये मत समझिए कि एक पद निकल जाने से घट गया, क्योंकि वो टर्म्स इन्फानाइट तक थे, तो इन्फानाइट से अगर एक सिंगल वैल्यू निकाली जाती तो उसके नेचर के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जो प्रोसीजर था हम लोग इसको करते आए हैं बचपन से, उसके सिस्टम की हम बात कर रहे हैं। X square is equal to two plus, अच्छा ये पूरी वैल्यू को हम ऑलरेडी एक्स एज्यूम कर चुके हैं तो यहाँ पर हम एक्स लिख सकते थे। अगर आपने द्विघात समीकरण पढ़ा है तो ये सिस्टम कुछ ऐसे बन जाता कि minus x minus two is equal to zero. अब द्विघात समीकरण सॉल्व करना जिनको आता है वो बता सकते हैं कि आगे क्या कर सकते हैं हम लोग। यहाँ पर इसको अगर हम सॉल्व करते प्रॉपरली तो इसको लिख देते x square minus two x plus x minus two is equal to zero. तो कहने का मतलब यहाँ से x अगर हम कॉमन कर लेते x minus two हो गया, प्लस अगर वन कॉमन कर लेते x minus two is equal to zero हो गया। X minus two अगर दोनों से कॉमन कर लिया, यहाँ पर x plus one हुआ तो is equal to zero. तो इसका अर्थ ये हो गया कि x की वैल्यू दो आई, एक तो दो आएगी एक तो वन आएगी, वन नहीं माइनस वन आएगी। माइनस वन रूट के अंदर नहीं लिया जाता है, माइनस वन रूट के अंदर नहीं लिया जाता, नेगेटिव आंसर नहीं आएगा, इसलिए x का मान आपके पास केवल और केवल कितना माना जाएगा, टू माना जाएगा। इस पूरे प्रश्न का उत्तर आपके सामने टू हो गया। अब ये बात हमको थोड़ी सी समझ में आई कि हम इस तरह का प्रश्न अगर पाएंगे तो सॉल्व तो कर लेंगे, बट एक समय गंवाएंगे और यहाँ पर क्वाड्रेटिक में आकर फंसेंगे तो बहुत प्रकार के कंफ्यूजन्स को आप लोग फेस कर रहे हैं। अगर इस प्रकार के प्रश्नों को आप इस पूरे प्रोसीजरल बेस से आप सॉल्व करते हैं तो इसी को सॉल्व करने का हम एक आसान तरीका आपको बताते हैं जिसके थ्रू आप लोग इस तरह के प्रश्नों को बड़े इजीली फोकस करके सॉल्व कर सकते हैं। अगर यह सिस्टम आपको समझ में आया जो हम लोग बचपन में करते आए, बेसिक तौर पर करते आए थे, उसके बाद अगर हम लोग आज की डेट में जब कंपटीशन देने जा रहे हैं उस स्थिति में अगर इस तरह के प्रश्न अगर हम फोकस करें तो सबसे पहली चीज देखिए, दो तीन बातों को यहाँ पर ध्यान देना पड़ेगा। एक तो नंबर को ध्यान देना पड़ेगा, दूसरा इस सिंबल को ध्यान देना पड़ेगा। इस सिंबल को हमने देखा, यह सिंबल एक पॉजिटिव सिंबल है और जो नंबर है आपके पास क्या बताइए, वो दो है। अब जो भी नंबर आपको दिया जाए प्रयास करिए कोई नंबर दो क्रमागत गुणनखंड में ब्रेक हो जाए। जैसे कि आपको यह समझ में आना चाहिए कि ऐसे दो नंबर, ऐसा दो नंबर जिनका जो गुणा हो वो आपका दो हो जाए और लेकिन उन दोनों का जो सीक्वेंस हो क्रमागत हो, मतलब दूसरा उसके पहले के बाद आया हो। जैसे एक गुणे दो, आप इसको ब्रेक कर सकते हैं एक गुणे दो में। ऐसे अगर यहाँ पर बारह होता तो तीन गुणे चार हो जाता, ऐसे यहाँ पर बयालीस होता तो छह गुणे सात हो जाता, बहत्तर होता तो आठ गुणे नौ हो जाता। तो प्रयास इस तरह से करिए, मतलब इसको इस फॉर्म में ब्रेक। अच्छा, सब नहीं ब्रेक हो सकते हैं, कुछ ही हैं जो ब्रेक हो सकते हैं और इस तरह से बन सकते हैं जैसे आप देख रहे हैं। जैसे छह है तो आपको पता है दो गुणे तीन हो जाएगा, मतलब जो आपका फैक्टर बने वो फैक्टर आपका क्रमागत बने। तो ऐसी स्थिति में आप सबसे पहले क्रमागत वाले उन फैक्टर्स को पा लीजिए। जब आप क्रमागत वाले उन फैक्टर्स को पाएंगे तो आप यहाँ पर सिंबल चेक करिए, पॉजिटिव है कि नेगेटिव है। अगर यह सिंबल प्लस का है तो इस बड़ी वैल्यू को आप ले लीजिए, तो बड़ी वैल्यू आपके पास टू है और यही इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। आपको कुछ नहीं करना था, जो नंबर दिया गया था उस नंबर को देखते और उस नंबर को तुरंत हम लोग क्या करते हैं, उस नंबर को दो ऐसे फैक्टर में ब्रेक करते जिनका जो डिफरेंस होता वो एक का होता, मतलब उनके बीच क्रमागत सीक्वेंस बनता। तो ऐसी स्थिति में जो बड़ी वैल्यू होती वही इस प्रश्न का क्या माना जाता, उत्तर माना जाता। अब अगर इस प्रक्रिया में हम और कोई दूसरा प्रश्न भी उठाएं, जैसे आप देखिएगा इसी टाइप का एक प्रश्न जिससे कि आपको थोड़ा सा अपना कॉन्फिडेंस बढ़ता नजर आए। आप देखिएगा ध्यान से सब लोग, जैसे हमने कहा बारह मेरे पास है, प्लस रूट हमारे पास बारह है, प्लस इसी प्रकार से रूट बारह है, प्लस ऐसे ही बढ़ता चला गया और इन्फिनाइट तक पहुंच गया। तो इस प्रकार का प्रश्न अगर जैसे हमने फोकस किया तो हम जानते हैं कि दो चीज हमने फोकस कर लिया, एक तो हम सिंबल देख रहे हैं प्लस है, दूसरा नंबर देख रहे हैं बारह है। बारह को तीन गुणे चार के फॉर्म में ब्रेक कर सकते हैं। सबसे बड़ी चीज डिफरेंस एक का है, इसका मतलब यही जो चार होगा इस प्रश्न का उत्तर होगा, ये चार इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा और इसको हम लोग यहाँ पर नोट कर लें। ए हमारे पास हो गया तब जब यहाँ पर बीच में है प्लस। मान लीजिए इन केस यहाँ पर बीच में हो जाता माइनस, अगर इन केस बीच में हो जाता माइनस तो स्थिति बदल जाती है आपकी। देखिए क्या बन जाता। माइनस के लिए देखिएगा जब नेगेटिव सिंबल बीच में आ जाए उस समय हम कैसे फेस कर पाएंगे जब नेगेटिव देखेंगे। जैसे प्रश्न देखिए, वही कोई प्रश्न, या जैसे हम एक दूसरा नंबर उठा लेते हैं, हमने कहा जैसे मेरे पास छह हो, माइनस रूट छह हो, फिर से माइनस रूट छह हो, फिर से माइनस रूट छह हो, इसी क्रम में ये बढ़ता चला जाए और वो भी कब तक, इन्फिनाइट तक। आपको ऐसा प्रश्न अगर दिखे तो आप दो बातों को यहाँ पर नोटिस कर रहे हैं। एक तो नंबर, नंबर क्योंकि उसी प्रकार से है जैसा हम चाहते थे, छः, छः मतलब आप लिख सकते हैं दो गुणे तीन, छः मतलब दो गुणे तीन। और दूसरी चीज सिंबल यहाँ पर क्या है बताइए, नेगेटिव। सिंबल यहाँ पर नेगेटिव है तो जाहिर सी बात है यहाँ पर जो छोटा वाला नंबर होगा उसको लिया जाएगा, जो छोटा वाला नंबर होगा वही आपका उत्तर होगा, मतलब यहाँ पर टू आएगा। तो बातें आपको समझ में आ गई होगी। इस प्रकार का अगर प्रश्न आप एग्जाम में पाते हैं तो आप ध्यान दीजिए जो नंबर्स हैं क्या वो दो क्रमागत गुणनखंड में ब्रेक हो रहे हैं। अगर वो ब्रेक हो रहे हैं तो उसके नेचर को चेक करिए, नेचर पॉजिटिव है तो बड़ा जो गुणनखंड पार्ट रहेगा वो हमारा आंसर होगा। पॉजिटिव अगर वो नेगेटिव रहेगा तो छोटा होगा और पॉजिटिव के केस में बड़ा होगा। तो यह बात आपको समझ में आती होगी। बट एक चीज और कंफ्यूजन आपके दिमाग में आ गया होगा कि अगर मान लीजिए वो गुणनखंड हमारे क्रमागत ना बने, अगर गुणनखंड क्रमागत ना बने तो हम इस प्रक्रिया को, इस तरह के प्रश्नों को कैसे हम पढ़ पाएंगे, कैसे समझ पाएंगे। अब आप लोग थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा क्या कर सकते हैं और किस तरह से कर सकते हैं। चलिए आते हैं हम लोग यहाँ पर, आते हैं यहाँ पर हम लोग जो है, जैसे मान लीजिए आपके सामने एक दूसरा प्रश्न मिले, सपोज करिए यहाँ पर पांच दिया है, प्लस आपके पास फिर से पांच है, फिर से पांच है और फिर से पांच है, और ऐसे ही बढ़ते चला गया यहाँ पर पांच हमारा कहाँ तक, इन्फिनाइट तक। और आपसे कहा जाए इस पूरे सम्स का आंसर बताइए, इस पूरे मान को हम लोग यहाँ पर सॉल्व करके बताएं कि कितना हो जाएगा। जब ऐसा प्रश्न आपको नजर आया तो उस स्थिति में आपको एक फार्मूला, एक रूल अप्लाई करना पड़ेगा।
रूल अप्लाई वो होगा कि देखिए यहाँ पर एक रूल लगता है जिसको हम लिखते हैं अंडर रूट फोर ए। अब यहाँ पर देखिए एक फार्मूला हम लोग सिंपल सा यूज करते हैं जो होगा under root four a plus one. ध्यान देना है आप लोग को, फोर ए प्लस वन, और यहाँ पर एक बार लगाते हैं प्लस, एक बार लगाते हैं माइनस, लिखते हैं प्लस वन अपान टू। अब यहाँ पर ध्यान देने की ये बात होती है, नेचर देखा जाता है। नेचर अगर पॉजिटिव होगा, जैसे इनका नेचर पॉजिटिव होगा तो ये चीज आपकी एडअप होगी, मतलब जुड़ेगी, ये पॉजिटिव सिंबल के लिए है। और अगर यह नेचर नेगेटिव रहेगा, जैसे माइनस माइनस लगेगा, तो उस केस में नेगेटिव नंबर्स के लिए रहेगा। मतलब फार्मूला एक ही है, इसी फार्मूले को ध्यान देना है आपको। अच्छा, कंफ्यूज मत होइएगा, यह वन रूट के बाहर है, यह वन रूट के बाहर है। और अगर आप लोग इस तरह का नंबर फेस करते हैं और ऐसे टाइप का प्रश्न एग्जाम में पाते हैं तो तुरंत उत्तर बताने की स्थिति में होते हैं। आप लोग समझने की कोशिश करिएगा हम कैसे इसका उत्तर बताएंगे इस फार्मूले की मदद से, क्योंकि यहाँ पर जो हमारे, अच्छा ए क्या है आपको पता है, जो डिजिट गिवन है वही ए है। तो आप अगर इस प्रश्न का सोल्यूशन करना चाहते हैं तो रूट में जाइए, लिखिए four into five plus one लिखेंगे और यहाँ भी प्लस लगाएंगे वन डिवाइडेड बाई टू लिखेंगे। जाहिर सी बात है रूट फाइव फोर जा ट्वेंटी, ट्वेंटी वन हो जाएगा, ट्वेंटी वन <clears throat> हाँ twenty one plus one divided by two, twenty one plus one divided by two. अब आप ये बताइए, जैसे देखिए आंसर यही भी हो सकता है, ट्वेंटी वन प्लस वन होगा, sorry twenty one plus one divided by two, ये आंसर तो हो गया यहीं पर, लेकिन हो सकता है कि आपको डिजिट में आंसर दिया हो। तो आपको पता है ट्वेंटी वन जो है नंबर, अगर इसका स्क्वायर रूट प्लान किया जाए, मतलब अप्रॉक्सीमेटली सोचा जाए, तो आपको पता है दो नंबर के बीच में है सोलह और किसके बीच में है, पच्चीस के बीच में है। तो सोलह का वर्ग क्योंकि चार होता है, मतलब दो अगर पूर्ण संख्याओं की बात करें तो दो पूर्ण संख्याओं में इक्कीस जो है वो सोलह और पच्चीस के बीच में है, तो चार और पांच, इसका मतलब चार दशमलव कुछ नंबर आएगा, चार दशमलव कुछ नंबर आएगा। तो चार दशमलव कुछ में अगर एक ऐड होगा तो फाइव पॉइंट समथिंग हो जाएगा, इसका मतलब टू पॉइंट समथिंग इसका आंसर आएगा। अगर जो लोग इसको नोटिस कर रहे हैं वो मतलब पहली चीज तो आप नब्बे प्रतिशत मान लीजिए कि ऑप्शन यही रहेगा, लेकिन इन केस दशमलव में भी आंसर आता है आपके पास, तो आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर अमाउंट हमारे पास two point something four point something होगा, जो एक में जुड़ेगा तो फाइव पॉइंट समथिंग होगा, और उसको भी अगर टू से डिवाइड कर देंगे तो टू पॉइंट समथिंग आंसर आएगा, जो लगभग आपके आंसर के बराबर होगा जो आपके सामने दिया गया है। मतलब अगर हमको ये पहली चीज तो यहाँ पर इसको कंफ्यूज होने की बजाय जो प्रोसीजर हम समझा रहे हैं उसको ध्यान दीजिएगा। एक रूल है सिंपली, वो तब अप्लाइड किया गया जैसे इसका जो गुणनखंड है क्रमागत नहीं था। अगर यही छह होता, बारह होता तो हमें सोचने की जरूरत ही नहीं थी, किसी फार्मूले को लगाने की आवश्यकता ही नहीं थी। फार्मूला तो तब लगा जब यह वैल्यू हमारे पास ऐसी वैल्यू है जिसका गुणनखंड संभव भी हो, अभी इसका तो फिलहाल है ही नहीं है, संभव भी हो तो क्रमागत ना हो। तो क्रमागत ना होने की स्थिति में आप इस नियम को अप्लाई करेंगे। जैसे अगर कोई और नंबर भी इसकी जगह पर हम लेते हैं, ये पॉजिटिव वाला आपने समझा होगा, नेगेटिव की बात अगर हम लोग करें यहाँ पर, जैसे हमने कहा सपोज करिए हम तेरह लेते हैं, माइनस हम फिर से माइनस फिर से हम लेते हैं तेरह रूट में ही, और फिर से ऐसे ही हम लोग यहाँ पर तेरह लेते हैं रूट में ही, और इस प्रकार से नेगेटिव नंबर हमने यहाँ पर सोचा और वो भी इन्फिनाइट तक हमने प्लान किया। आप इस प्रश्न का जब आंसर करने जाओगे तो आपको देखिए वही फार्मूला जो हमने आपको लिखवाया है, root four a plus one minus one लगाना पड़ेगा, डिवाइडेड By टू करना पड़ेगा। तो सिंपल से उस फार्मूले को लगाइए तो अंडर रूट आपका कितना हो जाएगा, four into thirteen plus one minus one divided by two. तो चार गुणे तेरह बावन होता है, एक जुड़ेगा तिरपन होगा, तिरपन में एक घटेगा, मतलब रूट तिरपन माइनस एक डिवाइडेड By आप क्या लिखेंगे टू, रूट तिरपन माइनस एक डिवाइडेड By आपके पास टू हो गया। तो इस प्रश्न का उत्तर आप नोटिस कर चुके होंगे कि रूट तिरपन से अगर एक को घटाएंगे तब जाकर के हमारे सामने दो को डिवाइड करने पर यह उत्तर आएगा। तो आप यहाँ पर इस फार्मूले को फोकस कर चुके हैं, फार्मूले के आधार पर आप लोग इस प्रश्न का उत्तर बता सकते हैं। और इस तरह के प्रश्न अगर आपके एग्जाम में आते हैं तो उसको एक सेकंड दो सेकंड के अंदर आप प्रॉपर वे में सॉल्व आराम से कर सकते हैं। तो यह बातें आपको समझ में आ गई होंगी। देखिए फिर एक कंफ्यूजन आपके दिमाग में आया होगा, फिर एक कंफ्यूजन दिमाग में आया होगा। चलिए ये बात तो समझ में आई कि हमको जो है पॉजिटिव नेगेटिव दो प्रकार से समझाया गया। एक तो ऐसा जो कि प्रॉपर गुणनखंड दे देता था जिसके बीच का डिफरेंस एक होता था, दूसरा ऐसा कि जो है जो गुणनखंड नहीं बना पाता था या गुणनखंड अगर बना भी पाए तो उनके बीच का डिफरेंस एक ना आता हो, तो ऐसी स्थिति में हम लोग क्या करते हैं, इस फार्मूले इस नियम का यूज करते हैं। तो अब ये तो समझ में आया, लेकिन यहाँ पर अभी तक हमने जो पढ़ा है उसमें आपने नोटिस किया जो नेचर था, जो सिंबल का था नेचर, वह या तो पॉजिटिव होता था या नेगेटिव होता था। लेकिन ऐसा नहीं, इसके अलावा भी एक कंडीशन हो सकती है, हो सकता है दोनों नेचर्स आपके क्या हो, पॉजिटिव हो और एक नेगेटिव हो एक पॉजिटिव हो, इस सीक्वेंस में ये चीजें हमारे पास बनती चली आ रही हो। चलिए एक हम और आगे की बात करते हैं, अगली कंडीशन की बात करते हैं। मान लीजिए एक नंबर आपके सामने दिया गया और आपसे कहा जा रहा है, जैसे हमने कहा सेवन है तो हमने लिखा प्लस सेवन रूट के अंदर, फिर अगली बार हमने लगाया माइनस सेवन रूट के अंदर, फिर लगाया प्लस सेवन रूट के अंदर, फिर लगाया माइनस सेवन रूट के अंदर, और इस तरह से हम लोग अल्टरनेट चेंज करते चले जा रहे हैं, इन्फिनाइट तक गए। हमने क्या किया देखा होगा आप लोगों ने कि मतलब एक बार हम सिंबल को प्लस रख रहे हैं और एक बार सिंबल को माइनस रख रहे हैं, मतलब अल्टरनेट साइन बदलते चले जा रहे हैं, एक सीक्वेंस के साथ साइन को बदलते चले जा रहे हैं। जब ऐसा कुछ हो रहा है तो सीक्वेंस में हम लोग क्या कर सकते हैं, उसके लिए भी एक स्थिति होती है, एक रूल होता है। रूल थोड़ा सा चेंज होगा, उस रूल को पढ़िए। रूल दो प्रकार की कंडीशंस पे बेस्ड होगा। सबसे पहला रूल जो हमारे पास, देखिए रूल फिलहाल आप ऐसे करिए, आप दो टाइप्स में इसको ब्रेक कर दीजिए। आप लिखिए under root four a minus three plus one divided by two, एक तो ये बनेगा, दूसरा बनेगा हमारे सामने under root four a minus three minus one divided by two. तो आपके पास दो रूल आप देख रहे हैं बनकर सामान्य सामने आ रहा है। एक तो आ रहा है root under root four a minus three plus one divided by two, दूसरा हमारे पास under root four a minus three minus one divided by two. अब ध्यान देने की ये बात है कि यहां पर प्लस वन कब लगेगा और माइनस वन कब लगेगा। तो जो प्लस वन तब लगता है, प्लस वन तब लगता है जब पहला पॉजिटिव हो, पहला जब पॉजिटिव हो। माइनस वन तब लगता है जब पहला क्या हो, नेगेटिव हो, पहला नेगेटिव हो। अब आप लोग इस ध्यान दीजिएगा, जैसे इस प्रश्न की बात करिए तो इस प्रश्न में आप देख रहे हैं कि आप फार्मूला पहले चीज समझ लीजिएगा जो आपको बताया गया वो कब अप्लाई करना है, जब एक सिंबल पॉजिटिव दूसरा सिंबल नेगेटिव हो और उनका जो क्रम हो धन के साथ शुरू हो या ऋण के साथ शुरू हो। धन के साथ शुरू हो शुरू होगा तो यह फार्मूला लगेगा, मतलब यहाँ बीच में प्लस लगेगा। ऋण के साथ शुरू होगा तो यहाँ पर बीच में माइनस लगेगा, ऋण लगेगा। तो ऐसी स्थिति में आप अगर जब इस तरह का प्रश्न फेस करें तो आप मुझे बताइए, इस तरह का जब प्रश्न फेस करेंगे तो हम कैसे इस टाइप के प्रश्न का उत्तर दे पाएंगे। जैसे आपको समझ में आ गया होगा कि फार्मूला ए लगेगा और क्यों लगेगा, क्योंकि पहला सिंबल पॉजिटिव है। समझ रहे हैं मेरी बात को? चलिए सोल्यूशन कर लिया जाए। तो अंडर रूट फोर ए, तो चार गुणे सात हो गया, माइनस तीन प्लस आपको बाहर जाना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा वन डिवाइडेड बाई टू, तो अट्ठाईस में से तीन निकलेगा तो पच्चीस हो जाएगा और वो भी प्लस सामने वन होगा डिवाइडेड बाई टू। अब आप देख रहे हैं पच्चीस का वर्गमूल आप सबको अच्छी तरह से पता है पांच होता है। पांच प्लस एक हमारे पास क्या हो जाएगा छह, छह को अगर दो, दो से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास वैल्यू कितनी आ जाएगी, तीन आ जाएगी। आप समझ गए होंगे पांच एक छह होता है और छह को अगर हम दो से डिवाइड करते हैं तो वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी, तीन। तो इस प्रश्न का उत्तर हमारे सामने कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। आप लोग इसको लिख सकते हैं, इसका आंसर तीन माना जाएगा। मतलब आपको बातें समझ में आई होगी जो मैंने बताया। हमने जो फार्मूला अप्लाई कराना था, हमने देखा पहला सिंबल प्लस है तो इस फार्मूले का यूज करेंगे। चार गुणे सात किया, माइनस तीन किया, प्लस एक बाहर जाकर करेंगे तो इसका मतलब यहां पर अट्ठाईस में से तीन निकलेगा पच्चीस, पच्चीस का वर्गमूल पांच होता है, एक जोड़ेगा तो छह डिवाइडेड बाई टू कर दीजिए तो तीन आंसर आ जाएगा। मान लीजिए यही प्रश्न आपको थोड़ा सा हम चेंज करके दिखाते हैं। मान लीजिए आपसे हम कहते हैं कि अंडर रूट हमारे पास सात है, माइनस अंडर रूट सात है, माइनस अंडर रूट सात है, सॉरी यहां पर थोड़ा सा चेंज करते हैं, ये हम माइनस को प्लस चेंज करके, जैसे आपने अभी देखा उस बात को हम जो कर रहे हैं, प्लस सेवन है, माइनस यहां पर हम लगाएंगे सात लिखेंगे, फिर प्लस यहां पर लिखेंगे सात लिखेंगे, माइनस सात लिखेंगे, और ऐसे ही हम बढ़ करके इन्फिनाइट तक जाने का सोच रहे थे। इन्फिनाइट मतलब अनंत तक जाने का हम लोग सोच रहे थे। इस प्रक्रिया को भी हम सॉल्व करेंगे और नेगेटिव सिंबल पहले देख रहे हैं, क्योंकि नेगेटिव सिंबल पहले देख रहे हैं तो फार्मूले का जो अमाउंट होगा, जो वैल्यू होगी under root four a minus three, but यहाँ होगा माइनस वन डिवाइडेड बाई आपके सामने टू। अब आप बताइए उत्तर ऑटोमेटिकली आपको समझ में आ गया होगा। चार गुणे सात हो गया, माइनस तीन हो गया, माइनस वन हो गया, डिवाइडेड बाई दो है, तो चार सत्ते अट्ठाईस में से तीन निकलेगा पच्चीस हो गया, और पच्चीस में से एक घटेगा दो, मतलब पच्चीस में से नहीं पच्चीस के वर्गमूल से, तो पच्चीस का वर्गमूल पांच हो गया, पांच में से एक निकला तो हमारे सामने चार होता है, चार को दो से डिवाइड करेंगे उत्तर क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा। तो इस प्रश्न का आंसर हमारे सामने टू होगा, जो आप लोग फार्मूले के माध्यम से तब कर रहे हैं जब एक सिंबल हमारा पॉजिटिव हो, दूसरा सिंबल हमारा नेगेटिव हो। तो यह प्रक्रिया आपके सामने है। चलिए इस बात को आप लोग समझ गए होंगे जो हम आपको बता रहे हैं। तो यह बात क्लियर है। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट कंडीशंस पे आते हैं, नेक्स्ट प्रश्न पर आते हैं, नेक्स्ट टाइप पर आते हैं। देखिए एक और स्थिति की हम लोग यहाँ पर बात करने जा रहे हैं। जैसे मान लीजिए हम आपको कुछ इस तरह का सिंबल दे दें, इस तरह की वर्किंग दे दें, हम आपको कहें under root five, under root five, under root five, plus minus भूल कर अब हम गुणे पर आ गए। मतलब ये भी आपका कहा जा रहा है कि अनंत तक बढ़ रहा है। एक अनक दूसरी कैटेगरी हमारे सामने आई प्रश्न की कि आपको जो अभी तक जोड़ घटाव की बात हम लोग कर रहे थे, अगर वह गुणा बन जाए, मतलब root five root five root five infinite तक अगर मूव करता चला गया, इसको भी अगर हम पहले शुरू में एकेडमिक लेवल पर होते और इसको सॉल्व करने को हमसे कहा जाता तो हम कर देते। करने का तरीका देख लीजिए एक बार। जैसे अगर इस पूरी वैल्यू को हम x मान लेते हैं, x का वर्ग करते तो जाहिर सी बात है पांच, फिर से वही सारी वैल्यू हमारे सामने पांच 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 और ऐसे बढ़ता चला जाता। और इस पूरे को तो आप x मान ही चुके हैं, तो इसका मतलब हो जाता है x square is equal to five x, x square is equal to five x, इसका मतलब x square minus five x is equal to zero. तो एक्स स्क्वायर से x common अगर ले लें तो x minus five is equal to zero. तो x के दो मान आए, एक तो जीरो और दूसरा x is equal to five. Zero ignore कर दीजिए, वैल्यू क्या बची फाइव। इसका मतलब जब भी कभी इस तरह का प्रश्न आपके सामने आएगा तो जो डिजिट है वही आंसर है। तो पांच इस प्रश्न का उत्तर हो गया। आपको कभी भी ऐसा प्रश्न दिखे, चाहे जो भी लिखकर सामने आपको दिया जाए, आप वही प्रश्न का उत्तर बना दिया करें, कोई दिक्कत नहीं होती है। आपको आठ दिया, रूट आठ दिया, रूट आठ दिया, रूट आठ दिया, और वो भी कब तक, इन्फिनाइट तक। तो आप कह दीजिए सर इसका आंसर क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा। आपको चेंज करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, मतलब आप तुरंत इसका आंसर कितना बता दीजिए, आठ बता दीजिए। आप इस तरह का जब प्रश्न देखेंगे तो आप तुरंत जाकर के आंसर अपने आप से बता सकते हैं और देख करके इस प्रश्न का उत्तर आप बताएंगे। तो यहाँ पर हमारे सामने आठ आ गया। एक बात क्लियर हुई। दूसरी बात, यहाँ पर जैसे अभी तक इन्फिनाइट तक मूव कर रहे हैं, अगर यही लिमिटेड एडिशन करें, मतलब कुछ नंबर्स पे जाकर रुक जाएं, दो चार पद ही ले, पूरे पदों को ना ले, तब क्या कर पाएंगे और कैसे उसका उत्तर दे पाएंगे। तो एक चीज ध्यान रखना है, ये जब अनंत तक मूव करेगा तो आसान है, जब ये अनंत तक मूव करेगा तो आसान है, लेकिन जब ये लिमिटेड होगा तो टफ है। अब आप ध्यान देंगे तो खुद ही आपको समझ में आएगा, जब ये लिमिटेड होगा तो टफ होगा। कैसे? अगर जैसे मान लीजिए हम आपसे कहते हैं कि अंडर रूट अंडर रूट तीन अंडर रूट तीन अंडर रूट तीन अंडर रूट तीन अंडर रूट तीन, अब आपके सामने देखिए स्थिति है, बट करना है तो उसको एक ट्रिक से हम सॉल्व कर देंगे, एक रूल से सिस्टम छोटा सा अप्लाई करेंगे। आप सिस्टम देखेंगे तो सारी बातों को समझ जाएंगे कि क्या कैसे करना है। आपको ध्यान देना है कुछ ऐसे, आपको बस केवल इतना करना है, जब कभी ऐसा प्रश्न देखे तो पहले काउंट करिए कितने टर्म हैं। पांच टर्म थे टोटल। आप दो की तुरंत पावर पांच कर दीजिए, दो ही करना है हमेशा, By डिफॉल्ट हमेशा दो ही करना है क्योंकि करड़ी कर रहे हैं। दो की पावर पांच करेंगे तो आपको पता है बत्तीस आएगा। कितना आएगा? बत्तीस। आप तुरंत बत्तीस में से एक घटाइए तो इकतीस होगा, बटा बत्तीस कर दीजिए, मतलब एक भिन्न बना लीजिए। जो भी यहां पर आए एक्सपेंशन के बाद, जो भी यहां पर आए एक्सपेंशन के बाद तुरंत उसको जो है हम लोग क्या कर दें, उस वैल्यू को हर बना दें और उसके ऊपर अंश उसी से एक कम करके कर दें। और आइए जिसका मान ज्ञात करना है उस डिजिट को उठाइए तीन, और तीन की पावर इकतीस बटा बत्तीस। अक्सर इस तरह का प्रश्न एग्जाम में आता है। तीन की पावर इकतीस बटा बत्तीस आपके इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। आप इसको लिख दीजिए, यही इसका आंसर माना जाएगा। क्या किया फिर से समझिए। हमने कहा कि पहले आप पदों को, एक ही सिंगल पद आपका इंप्रूव कर रहा है, बढ़ रहा है, पदों को पहले गिन लीजिए, उसको दो की घात लगा दीजिए, जो भी आए उसको एक कम करिए, उसको अंश बनाइए, इसको हर बना दीजिए। इसके बाद लाइए उसी नंबर को, उसके ऊपर इसी भिन्न को घात बना दीजिए, आंसर हो गया। आंसर आपके सामने कितना आ गया बताइए, तीन की पावर इकतीस बटा बत्तीस हो गया। तो आप कभी जब ऐसा क्वेश्चन फेस करें एग्जाम में तो आप तुरंत बता सके, जिससे कि आपको कोई समस्या ना होने पाए। एक बार और एक आध प्रश्न देख लीजिए, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस और आपका बढ़ जाए। जैसे मान लीजिए हमने कहा कि root seven, root seven, root seven, root seven, मान लीजिए चार बार हमने लिखा, तो आप देख रहे हैं चार बार लिखा है तो दो की पावर सोलह हो गया, सॉरी दो की पावर चार हो गया। आप देख सकते हैं दो ही हमेशा घात आधार बनेगा, दो की पावर चार का मतलब सोलह हो गया। सोलह में से एक कम कर देंगे तो पंद्रह होगा, पंद्रह बटा सोलह बना दीजिए, मतलब जो भिन्न बना वो आपका पंद्रह बटा सोलह हो गया। अब आप जाइए लिखिए सात की पावर पंद्रह बटा सोलह, यही आपके इस प्रश्न का आंसर हो गया। बड़े आसानी से हम लोग इस तरह की जो भी प्रॉब्लम्स थी उसको फेस कर लिए हैं और इस तरह के हर प्रश्नों का आंसर हम लोग देने के कैपेबल हो गए हैं। तो आपको कभी भी इस तरह की बातें अगर समझ में आती है, जैसे प्रश्न आपको एग्जाम में आते हैं, तो जो मैंने आपको बातें बताई उस तरह से आप लोग जो है पूरी चीज़ों को समझ करके आंसर दे सकते हैं। आशा करता हूँ जो चीज़ें आपको बताई हैं सब समझ में आया होगा। हम लोग इसी तरह से बीच बीच में आपको मैथ्स के कुछ स्पेशल टॉपिक्स लेकर के पब्लिक प्लेटफॉर्म से मिलते रहेंगे, जिससे कि आपकी परीक्षा में थोड़ा सा भी योगदान हम लोग का हो जाए तो हमारे लिए बहुत सौभाग्य की बात रहेगी। आपको वही सिलेक्टेड टॉपिक कराएंगे जो जस्ट पूछे जाते हैं एग्जाम से। तो आज की इस क्लास को हम यहीं पे विराम देते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम मिलेंगे तो आपको जो है फिर से कोई एक ऐसा ही एक पहलू उठाएंगे, चाहे वो आपके एडवांस मैथमेटिक्स का हो, चाहे अर्थमेटिक्स का हो, कहीं का भी हो, हम उसको उठा करके आपके साथ साझा जरूर करेंगे, शेयर जरूर करेंगे। चलिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।